श्री लालदास जी प्रारंभ करते हैं कि अथ तीन स्वरूपों की बीतक लिखते हैं। अब मेरे द्वारा तीन स्वरूपों की बीतक लिखी जा रही है। पहले आया है अथ। अथ का अर्थ क्या होता है? ग्रंथकार ग्रंथ से पहले मंगलाचरण के रूप में अथ लिखते हैं। हिंदी में अथ का अर्थ होता है इसके बाद। वाणी में भी आप कई जगह देखेंगे, अब सुनियो मूल बचन प्रकार जब नहीं उपज्यो मोह अहंकार। प्रकट वाणी में कहा है, रास ग्रंथ का प्रारंभ होता है हवे पहला मोह जलनी कहूं बात। हवे का अर्थ होता है अब। अब आओ रे इश्क भानु हाँ, इसमें भी मंगलाचरण में कहा है अब। परिक्रमा की शुरुआत ही होती है अब कहूं रे इश्क की बात। यानी ग्रंथकार जो है ग्रंथ लिखने से पहले अपने आराध्य के ध्यान में डूबा पड़ा था, उनको अपने हृदय मंदिर में बसाकर लिखना प्रारंभ कर रहा है, तो कह रहा है कि अथ तीन स्वरूपों की बीतक लिखते। हमारी वैदिक परंपरा में भी मंगलाचरण में अथ या ओम लिखा जाता है। जैसे वेदांत दर्शन का पहला सूत्र क्या है? अथा तो ब्रह्म जिज्ञासा। ब्रह्म जिज्ञासा का विषय है। योग दर्शन का पहला सूत्र क्या है? अथ योग अनुशासनम। व्याकरण का पहला सूत्र क्या है? अथ शब्द अनुशासनम। मीमांसा दर्शन का पहला सूत्र क्या है? अथ तो धर्मम व्याख्यासाम। इसी प्रकार जितने ग्रंथ हैं सब में अथ से या ओम से प्रारंभ किया गया है। जैसे मांडुक्य उपनिषद में कहा गया है ओम इति तत् सर्वम तस् उपव्याख्यानम। ओम से या अथ से प्रारंभ किया गया है। वैदिक परंपरा में अक्षर ब्रह्म का वाचक नाम ओम होता है, इसलिए परमात्मा का नाम लेकर प्रारंभ कर दिया जाता है। कहीं नाम न लिखकर अथ लिख दिया गया तो समझ लीजिए कि मंगलाचरण हो गया, यानी ग्रंथकार ने परमात्मा का ध्यान कर लिया। ये मंगलाचरण की परंपरा क्यों है? क्योंकि ज्ञान का सागर कौन है? एकमात्र सच्चिदानंद परब्रह्म।
हमारा मानव तन उस ज्ञान के सागर की कुछ बूंदों को ही आत्मसात कर पाता है। इसलिए हमारे हृदय में किसी तरह के ज्ञान की अहंग की ग्रंथ न पनपने पाए। उस सर्वशक्तिमान के चरणों में सब कुछ कहा जाता, सौंप दिया जाता है। हे सच्चिदानंद परब्रह्म, आपके आदेश की छत्र छाया में मेरे द्वारा यह ग्रंथ कार्य किया जा रहा है। यानी अपने अहंग का विसर्जन मंगलाचरण का मूल उद्देश्य होता है। सब कुछ मंगलमय कब होगा? जब हमारे अहंग का समापन हो जाएगा। सर्वोच्च स्थिति क्या है? जब मनुष्य का अहंग समाप्त हो जाता है तो ब्राह्मी स्थिति आती है। मैं हूं, मेरा है, यही तो सबसे बड़ी माया है। मेरा ये नाम, मेरा ये रूप, मेरा ये तन, मेरा ये परिवार, मेरी प्रतिष्ठा, ये सबसे बड़ी माया है। घर छोड़ना कोई बड़ी माया नहीं है। शरीर की मैं, जीव की मैं, बुद्धि की मैं, रूप की मैं, प्रतिष्ठा की मैं, किसी भी तरह से यदि यदि अस्मिता ने, मैंने हमें घेर रखा है तो समझ लीजिए हमें माया ने घेर रखा है। इसलिए हर मनीषी किसी न किसी रूप में उस सर्वशक्तिमान का स्मरण करता है, सर्वशक्तिमान को हृदय मंदिर में बसाता है। इसी को कहते हैं मंगलाचरण। अथ तीन स्वरूपों की बीतक लिखते। अब प्रश्न यह होता है, तीन स्वरूप कौन कौन से? तीन स्वरूपों का तात्पर्य है, यह जो बीतक लिखी जा रही है जागनी ब्रह्मांड की बीतक है। साहेब के संसार में आए तीन स्वरूप, सो कुरानी कहमें सुंदर रूप अनूप। एक ब्रिज बाल को, दूजा रास किशोर, तीसरा बुढ़ापन में भय भोर। ये बातें कही जाती है। ब्रज का स्वरूप कहीं लिया गया, कहीं रास का स्वरूप लिया गया, कहीं जागनी का स्वरूप, कहीं कहीं बसरी मलकी और हकी सूरत लिया जाता है, लेकिन यहां प्रसंग कहीं और है। ब्रज की लीला भागवत में दर्शा दी गई है, रास की लीला रास ग्रंथ में दर्शा दी गई है। अब ये जागनी लीला की बीतक है। ब्रज रास के पश्चात ये जागनी ब्रह्मांड बना और जागनी के इस ब्रह्मांड में परम धाम की आत्माओं ने पदार्पण किया है। उनके साथ अक्षरातीत विराजमान होकर 120 साल तक की जागनी लीला करते हैं। सनंद में कहा है, बीसा सौ वर्षोलो कायम होसी बैराट सचराचर। जागनी लीला के 120 वर्ष जब बीत हो जाएंगे तो सारा ब्रह्मांड अखंड मुक्ति को प्राप्त करने का अधिकारी बन जाएगा। जागनी लीला कैसे, कब से प्रारंभ होती है? विक्रम संवत 1638 में श्री देवचंद जी का तन प्रकट होता है। सोलह से अड़तीस से लेकर सत्रह सौ अंठावन तक 120 वर्ष माने जाते हैं। 1712 में श्री देवचंद जी का तन ओझल हो जाता है। सत्रह सौ इक्यावन में श्री जी के तन से होने वाली लीला छिप जाती है और उसके पश्चात सात साल जो बाकी रहते हैं, वो आवेश लीला महाराजा छत्रसाल जी के तन से संपादित होती है। इसलिए तीनों स्वरूपों में श्री देवचंद जी, श्री Prannath जी और महाराजा छत्रसाल जी ने लीला की है। यहाँ बसरी सूरत का कोई प्रसंग नहीं है। तीन स्वरूपों के बीतक लिखी जा रही है। लालदास जी पहला वाक्य प्रारंभ करते हैं कि अब मेरे द्वारा मेरे तन से धामधनी तीनों स्वरूपों की बीतक लिखवा रहे हैं, क्योंकि यह प्रसंग किसका है? जागनी लीला का। जागनी ब्रह्मांड है, जागनी लीला है। लैलतुल कद्र की रात में तीन तकरार है, ब्रज रास और जागनी। ब्रज रास की लीला तो बीत चुकी है, अब इस जागनी लीला में जो कुछ होना है, कैसे ब्रह्मात्माएँ अवतरित होती हैं, कैसे राज्य दोनों तनों में बैठकर लीला करते हैं, और जो बाकी के सात वर्ष रहते हैं, उन सात वर्षों में सारी शोभा महाराजा छत्रसाल जी को देते हैं, क्योंकि छत्रसाल जी ने समर्पण में सर्वोपरि भूमिका निभाई होती है, उनके अंदर साकुंडल की आत्मा होती है। साकुंडल और साकुमार का खेल में बहुत बड़ा योगदान है, इस खेल में उनकी बहुत बड़ी अग्रगण्य भूमिका है। इसलिए पाँचवें दिन के लीला में साकुंडल ने अपनी विशेष भूमिका निभाई, छठे दिन की लीला में साकुमार की विशेष भूमिका होगी। ये जो 120 साल की हैं जागनी लीला के, उन जागनी लीला के 120 वर्षों में तीन तनों से लीला होती है। और आपको ये भी विदित होगा, श्यामा जी के स्वामित्व के जो 40 वर्ष हैं 1735 से प्रारंभ होते हैं। 1735 से 1775 तक ये 40 वर्ष होते हैं। इक्यावन में श्री जी का अंतर्ध्यान होता है तो महामती के तन से 16 वर्ष, जिसमें पूरी परम धाम की ब्रह्मवाणी उतरती है। परम धाम की चारों किताबें, खिलवत, परिक्रमा, सागर, श्रृंगार, इन चारों किताबों का अवतरण होता है। और इन चारों किताबों के अवतरण के साथ यहीं बैठे बैठे सब सुंदर साथ को परम धाम के दर्शन का, परम धाम के एक एक पक्ष का विस्तृत वर्णन सुनने को मिलता है। सब सुंदर साथ ने यहीं बैठे बैठे युगल स्वरूप के एक एक अंग में स्वयं को डुबाया, अक्षरातीत के धाम हृदय में डुबकी लगाकर अपने हृदय मंदिर में उनको बसाकर मार्फत की अवस्था प्राप्त की, जो इस जागनी ब्रह्मांड का सर्वोपरि लक्ष्य होता है। यह जो सुख मिला, यह सुख आज तक इस सृष्टि में किसी को नसीब नहीं हो सका था।
क्योंकि दुनिया या तो नारायण निराकार को परमात्मा मानती थी या साकार में भटक रही थी। कोई बेहद की वासना थी, पंचवासनाएं, उन्होंने बेहद में जरूर डुबकी लगा लगाकर कुछ अखंड सुख प्राप्त किया, लेकिन परम धाम में कौन जा सकता है? इत हुक्म हाकिम बिना कौन आवे, निराकार शून्य पार के पार पीव बतन, इत हुक्म हाकिम बिना कौन आवे। उस स्वलीला अद्वैत में इस नश्वर जगत से कोई भी नहीं जा सकता था, वहां का ज्ञान यहाँ अवतरित नहीं हो सकता था। लेकिन अनहोनी घटना के रूप में परम धाम की ब्रह्मात्माएं आई तो उनके साथ अक्षरातीत के चरण कमल भी आए। परिणाम स्वरूप परम धाम का अलौकिक ज्ञान संसार को सुनने को मिला। इसलिए जो वाणी के प्रचार का जो कार्यक्रम था वो 24 वर्ष महाराजा छत्रसाल जी को सौंपा गया। महाराजा छत्रसाल जी ने पूरे देश में जगह जगह वाणी के प्रचारक भेजे। नेपाल में भेजा, पंजाब में भेजा, पंजाब में भैया सीताराम जी को भेजा, केसरबाई को जामनगर भेजा, उदयपुर की तरफ मुकुंद दास जी ने जागनी कार्य किया। यानी पूरे देश में जगह जगह धर्म प्रचारक भेजकर महाराजा छत्रसाल जी ने वाणी की ज्योत को चारों तरफ फैलाया। और छठे दिन की लीला में सुंदर साथ के लिए एक पथ प्रदर्शक की भूमिका निभाई कि जैसे मैं ब्रह्मवाणी को फैला रहा हूं, सुंदर साथ का भी उत्तरदायित्व है कि ब्रह्मवाणी की ज्योति को ऐसे ही फैलाते रहे। आज हमारे समाज में लगभग 400 के आसपास मंदिर हैं। प्राय सभी मंदिरों में छोटी या बड़ी रूप, छोटे या बड़े रूप में बीतक कथा का आयोजन होता है। कहीं भी अधिक भीड़ होती है, कहीं कम होती है, लेकिन परंपरा का पालन तो किया ही जाता है। यह बीतक हमारे लिए गौरवमयी क्षण की अनुभूति कराता है कि कैसे हमारे सुंदर साथ में परमधाम का ज्ञान अवतरित हुआ है, इस ब्रह्मवाणी को हम कैसे फैलाएं। अब यह प्रसंग है अथ तीन स्वरूपों के बीतक, यानी श्री देवचंद जी के तन से, श्री Prannath जी के स्वरूप से और महाराजा छत्रसाल जी के तन से जागनी के जो 120 साल हुए हैं, श्यामा जी की पातशाही के जो 40 वर्ष हुए हैं, जागनी लीला के 120 वर्षों में क्या-क्या घटित हुआ है, इन तीनों स्वरूपों की बीतक लिखी जा रही है।